So hello everyone, welcome back to Rankers class 9th and 10th. This is Kunal. तो यार होपफुली आप अपनी स्टडीज़ में आय कर रहे होगे, ठीक है, सब कुछ अच्छे से पढ़ाई चल रही होगी, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, डाउट्स आ रहे हैं या फिर कोई भी प्रॉब्लम है यार, तो आप WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर लो, ठीक है, जो भी डाउट्स हैं आपके वहाँ पे सेंड करो, मुझे सेंड करो, प्रतीक सर को सेंड करो, ठीक है, और किशन सर को सेंड करो, जो भी डाउट्स हैं आपके वहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें अपनी क्लियर करते चलो जो भी आपके डाउट्स आ रहे हैं, है ना, ताकि आपको फ्यूचर में जो भी डाउट्स हो आपको परेशान ना करे। जब भी एग्जाम में आपको किसी भी चीज़ को लेके परेशानी होती है तो उसके दो ही रीज़न होते हैं, या तो आपने पढ़ा ही नहीं था या फिर आपको वो डाउट था, ठीक है, आपको उस प्रॉब्लम में डाउट था या फिर आपको उस कॉन्सेप्ट में डाउट था। तो आप क्या करो, सिंपली WhatsApp ग्रुप ज्वाइन करो, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, ठीक है ना, वहाँ ज्वाइन करो, अपने डाउट्स भेजो, ठीक है, कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ में आ रहा वो भी पूछो, एकदम फ्री होके पूछो, ठीक है ना। आप हम लोग यार तुम्हारे बड़े भाई हैं, ठीक है ना, तो आ, इतना तो कर सकते हैं आप लोगों के लिए, और कर भी रहे हैं यार, अगर आप भेज रहे हो तो डेफिनेटली हम लोग सोल्यूशन आपको दे रहे हैं, ठीक है, तो आप उसके लिए ज्वाइन करो और भेजो, ठीक है ना। तो आज हम यार अपना लेक्चर कंटिन्यू करने वाले हैं। तो यार काफ़ी सारे लेक्चर्स हो गए हैं लाइट पे, तो आज मोस्ट प्रोबेबली हम ट्राई करेंगे कि ये लेक्चर ख़त्म हो जाए, ठीक है ना। लाइट पे एक प्रॉब्लम सेशन अलग से हम लोग रख लेंगे, हो सकता है वो लाइव रखें, तो प्रॉब्लम सेशन हम अलग से रख लेंगे। तो हमने अभी तक देखा था कॉन्वेक्स लेंस की Image formation, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस क्या होता है, उसकी Image formation क्या होती है, सारी चीज़ें हमने अभी तक देखी थी। बट इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं Concave Lens में Image formation की, Concave Lens क्या होता है, सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलो सबसे पहले देखते हैं Concave Lens क्या होता है यार, ठीक है। Concave Lens की अगर बात करें तो हमने कॉन्केव मिरर की जब बात की थी, ठीक है, कॉन्केव मिरर की जब बात की थी तो हमने बोला था कि जो भी इनवर्ट सरफेस से आपका रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है, मतलब इनवर्ट सरफेस से जो भी रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, कॉन्केव मिरर, है ना। हमने यही बात की थी भाई कि जो भी रिफ्लेक्शन हमारा इनवर्ट सरफेस से होगा हम उस मिरर को क्या बोलेंगे, कॉन्केव। बट अब लेंस की बात कर रहे हैं हम, तो लेंस में यार सेम चीजें होंगी, ठीक है, लेंस में भी सेम चीजें होंगी, बट हमारा जो लेंस होता है वो, वो दोनों साइड से कर्व सरफेस से घिरा हुआ होता है, ठीक है। हमने बेसिक सी पहली बात की थी कि अगर लेंस है, कोई भी लेंस है भाई, तो वो bounded by two curved surface होना चाहिए, और बीच में जो भी हमारा मटेरियल है क्या है, ट्रांसपेरेंट, ठीक है, ट्रांसपेरेंट मटेरियल है हमारा ये, ठीक है, ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है। अब देखो, अब बात करते हैं कि हमने बात किया था कि ये प्रिंसिपल एक्सिस होगी, ठीक है ना, कुछ चीज़ें हटा देते हैं अभी, ठीक है ना। ट्रांसपेरेंट हमने बात किया था, ये भी हटा देते हैं, हमारा इसका यूज अब खत्म हो गया, ठीक है ना। चलो, तो हमने बात किया था एक प्रिंसिपल एक्सिस होता है हमारा, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस होता है हमारे पास, एक बीच में कुछ पॉइंट ओ होता है, हमने इसको क्या बोलता था, है क्या बोला था हमने, ऑप्टिकल सेंटर, है ना, जो हमारा ये ऑप्टिक्स है उसका सेंटर है, ऑप्टिकल सेंटर। और हमने बात किया था कि एक फोकस भी होता है, ठीक है, अगर इसका कर्वेचर इधर साइड में है तो इसका सेंटर और फोकस लेफ्ट साइड में लाई करेगा, और इस पार्ट के लिए अगर आपका कर्वेचर इस साइड है तो इस साइड लाई करेगा, उसके लिए सेंटर एंड फोकस। तो अगर इस केस में बात करें कि इसका फोकस F1 है और मान लेते हैं कुछ सेंटर यहाँ पे है, देखो सेंटर को सी से भी बोल सकते हैं या फिर टू एफ वन भी बोल सकते हैं। अब बोलोगे आप टू एफ वन कैसे भैया, तो देखो मैंने एक चीज़ बताई थी कि फोकस जो होती है वो क्या होती है आपकी आर बाई टू, है ना, मैंने ये बोला था कि फोकस जो होता है वो आर बाई टू होता है। तो आपका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से इस पॉइंट का डिस्टेंस होता है वो क्या होता है भाई, आर होता है, है ना, आर होता है। किसी भी सर्कल के केस में अगर आप बात करो, कोई भी अगर आप सर्कल ले रहे हो उसकी सेंटर से सरफेस सरकमफ्रेंस की डिस्टेंस जो होती है वो कितनी होती है, आर, ठीक है, आर होती है। अगर यहाँ पे हम बात करें तो आर हमारा क्या हो जाएगा, अगर यहाँ से हम फर्दर देखें तो आर हो जाएगा वो टू एफ, ठीक है। तो आर अगर टू एफ हो जा रहा है हमारा, तो हम बोल सकते हैं कि हमारी जो ये सेंटर वाली पॉइंट है वो क्या हो सकती है, टू एफ वन, ठीक है। तो हमने इतना देखा। अब देखो हमने अगर बात किया कि लेफ्ट साइड में भी फोकस है, लेफ्ट साइड में भी सेंटर है, तो राइट साइड में भी ऑब्वियस सी बात है कि इसका फोकस होगा, वो क्या होगा, F two and centre two F two, ठीक है। मैंने कॉन्वेक्स लेंस के केस में क्यों नहीं बताई थी ये सारी चीज़ें, क्योंकि आपने अभी मिरर के केस में पढ़ा था कि सेंटर को सी से डिनोट कर रहे थे, तो मैंने नहीं बताया, ठीक है। चलो इतना हमने देखा कि क्या होती है फोकस, क्या होता है, और आपका सेंटर पे क्या, किस पॉइंट को कैसे डिनोट करते हैं, हमने सारी चीज़ें देखी, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ जनरल Image formation के केस की, ठीक है। चलो तो कुछ जितने हमें यूजलेस पॉइंट्स हैं हम उनको हटा देते हैं, ठीक है ना। फिर उसके बाद फर्दर बात करते हैं। जैसे हमारा ये हो गया F1, ये टू एफ वन। अगर देखो पहली केस हम मानते हैं कि कोई लाइट रे अगर पैरेलल आ रही है, पैरेलल आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है। कोई भी लाइट रे अगर हमारी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आ रही Concave Lens के केस में, देन इमेज कहाँ पे बनेगी वो तो बाद में बात करेंगे। रे रिफ्रैक्ट होके कहाँ पे जाएगी अभी हमको उसकी बात करनी है, ठीक है। रिफ्रैक्ट करके कहाँ पे जाने वाली है उसकी बात हमें करनी है। तो देखो हमारी कोई भी लाइट रे पैरेलली आई, ठीक है, पैरेलली आई तो आप बोलोगे कि वो फोकस से पास करनी चाहिए, है ना, Concave Lens, लेंस का केस है तो वो फोकस से पास करना चाहिए, बट मैं बोलूँगा यहाँ पर रिफ्रैक्ट हो रहा, एंड Concave Lens जो होता है वो क्या होता है हमारा भाई, डाइवर्जिंग, ठीक है, डाइवर्जिंग होता है। अगर कन्वर्जिंग होता तो हम बोलते कि ये रिफ्लेक्ट करके वापस आ जाता, इस फोकस की तरफ कन्वर्ज हो जाता, बट वो डाइवर्जिंग है, मतलब कि ये अपना जो भी लाइट रे होगा वो डाइवर्ज होगा, away from the principal axis की तरफ मूव करेगा, ठीक है, बेसिक सी चीज है भाई। अब हम बात करते हैं कि अगर इसको हम फर्दर एक्सटेंड करें तो हमें लगेगा क्या कि ये लाइट रे ऐसे डाइवर्ज हुई, ठीक है, बट उसका डाइवर्जन को हम पीछे एक्सटेंड करते हैं, फर्दर एक्सटेंड करेंगे तो हमें वो लाइट रे कहाँ पे मिलेगी, F1 पे, जो आपका फोकस है, ठीक है, आपका जो फोकस है उस पे सीम्स होगी कि यहाँ पे वो मीट कर रही है, या फिर आप अगर प्रोजेक्शन देखोगे उसका, इस साइड से आप अगर प्रोजेक्शन देखोगे तो आपको लगेगा कि वो फोकस से ही आ रही है, ठीक है, वो फोकस से ही आ रही है। चलो अब पहली केस हो गई जब पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आई। अब दूसरी केस की बात करते हैं, तो दूसरा केस क्या हो गया हमारा, चलो दूसरे केस के लिए हम थोड़ा सा देख लेते हैं। अब देखो दूसरा केस की अगर हम बात करें तो हमने देखा कि पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो गई तब तो ये होगी। अगर मैं बात करूं कि अगर फोकस से मैं पास कराता हूं कोई भी लाइट रे, ठीक है, मान लेते हैं कुछ ये हमें फोकस से पास करानी है, ठीक है, फोकस से पास करानी है किस वाली से, इस वाली से, क्योंकि हमने इस वाले से तो पास करा ली, ठीक है। F1 से हमने देखा कि F1 से वर्चुअली थी, मतलब रियल रे नहीं थी, बट वर्चुअली वो लाई कर रही थी, तो हमने उसके केस में बात कर ली। बट अगर मैं बोलूं कि आप F2 से ऐसी कोई रे डायग्राम बनाओ जो कि F2 से पास कर रहा हो उसका, या फिर वर्चुअली पास कर रहा हो या फिर रियली पास कर रहा हो, तो आप बनाओ, तो आप क्या बोलोगे भाई कि कोई भी लाइट रे मैं ऐसे इंसिडेंट कराता हूँ इसके, ठीक है, ताकि ये यहाँ से प्रोजेक्ट हो रहा हो, तो ये आफ्टर रिफ्रैक्शन कहाँ पे जाएगा, ये ऐसे जाएगा इस पॉइंट में, फिर वो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगा। रिफ्रैक्शन का प्रोसेस आपने जाना था कि कोई भी लाइट रे अगर पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आती तो वो फोकस पे कन्वर्ज या डाइवर्ज होती है, है ना, ये पहली पॉइंट। अगर कोई भी लाइट रे फोकस के अलोंग आ रही या फिर कन्वर्जन हो रही या फिर डाइवर्जन हो रही, वो तो प्रीवियस केस था। या इस केस में कोई भी लाइट रे अगर अलोंग द फोकस आ रही है, ठीक है, फ्रॉम इन्फिनिटी या फिर कहीं से भी आप प्रोजेक्शन, कोई भी प्रोजेक्शन ले रहे हो, तो अगर कोई भी light ray along the focus आ रही है तो वो after refraction parallel to principal axis जाएगी, ठीक है, पास करेगी। तो ये हो गई सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है।
अब रे रे डायग्राम के केस में अब थर्ड केस जो है हमारा कि अगर कोई भी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से पास करती है, ठीक है, कोई भी लाइट रे हमारी ऑप्टिकल सेंटर से पास करती है, देन आफ्टर रिफ्रैक्शन वो कहाँ जाने वाली है, तो सिंपल सी बात है कि वो एज इट इज पास कर जाएगी, ना तो उसका कोई डाइवर्जन होगा या ना तो कन्वर्जन होगा, जस्ट जैसे वो आ रही थी वैसे ही पास हो जानी है, ठीक है। चलो तो इस केस के हमने ये थोड़े से इंपॉर्टेंट केसेस देख लिए कि रे डायग्राम कैसे जाते हैं अगर पैरेलल होते हैं या फिर ऑप्टिकल सेंटर से पास करें, देन इमेज फॉर्मेशन कैसे होती है, ठीक है। सबसे बेसिक चीज़ हमने पढ़ ली। अब देखो, अब बात करते हैं इमेज फॉर्मेशन की, ठीक है ना। तो इतनी सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। अब हमें बात करनी है इमेज फॉर्मेशन की। तो इमेज फॉर्मेशन के लिए पहला केस, तो अब हम बात करते हैं इमेज फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। अब इमेज फॉर्मेशन किसका भाई, हमने कॉन्वेक्स का पढ़ लिया है, अब हम कॉन्केव की बात करने वाले हैं इमेज फॉर्मेशन के लिए। तो इमेज फॉर्मेशन के लिए पहले हमने Concave Lens बनाया, ठीक है। देखो उतना एग्जैक्ट नहीं बना भाई, हंसना नहीं कोई, ठीक है, जैसा बना है एडजस्ट करो सब लोग। ऑप्टिकल सेंटर हो गया हमारा। तो पहला पॉइंट क्या होता है भाई, अगर आप image formation of concave lens देख रहे हो तो पहला पॉइंट क्या है कि आपका जो ऑब्जेक्ट रखा है वो कहाँ पे रखा है, इन्फिनिटी पे, ठीक है, इन्फिनिटी पे। पहली चीज कि आपकी जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पे प्लेस्ड है, इन्फिनिटी पे, ठीक है। मतलब हमें इन्फिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट प्लेस है उसकी इमेज फाइंड आउट करनी है कहाँ पे इमेज बनने वाली है। तो हमने अगर मिरर लेंस लिया तो ये F1 हो गया हमारा, ये हो गया टू एफ वन, ये हो गया F2 and it is two F two, ठीक है, बेसिक चीज। अब अगर इन्फिनिटी पे कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है तो उस ऑब्जेक्ट से कोई भी लाइट रे अगर आप ले रहे हो, ऑब्जर्व कर रहे हो अपने लेंस पे, तो वो हमेशा क्या होगी, पैरेलल होगी। सबसे बेसिक चीज है, आप मिरर की केस की बात करो या फिर लेंस की केस की बात करो, दोनों केस में अगर आप पैरेलली इन्फिनिटी पे कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है आपका, तो आपकी जो लाइट रे आती है इन्फिनिटी से आपके इंस्ट्रूमेंट पे आप बोल सकते हो मिरर या फिर लेंस पे, वो क्या होती है, पैरेलली होती है, ठीक है। तो मान लेते हैं कुछ ये इन्फिनिटी पे रखा हुआ है, ठीक है, इन्फिनिटी पे रखा हुआ है ऑब्जेक्ट और ये पैरेलली आ रही है ऐसे, ठीक है, ऐसे आई एंड वो रिफ्रैक्ट की, ठीक है, यहाँ तक मान लेते हैं कुछ, यहाँ पे भी भीतर भी कुछ रिफ्रैक्शन होता है बट वो निग्लिजिबल आप मान सकते हो जस्ट क्योंकि आपके काम की चीज़ जो होती है वो फर्दर हम मान सकते हैं यहाँ से हो रही है, ठीक है, मिड पॉइंट से। अब मिड पॉइंट से आपकी रिफ्रैक्शन होगी। तो मैंने बताया था अभी कि जस्ट अगर पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है देन वो कैसे जाएगी, आपकी जस्ट फील होगा कि फोकस से वो पास कर रही है, ठीक है, ये फोकस से पास की एंड ऐसे चली गई डाइवर्जन, ठीक है, डाइवर्जन जो हुआ ऐसे हुआ उसका, ठीक है ना। अब देखो, अब दूसरी रे की हम बात करें अगर तो वो भी पैरेलल ही आएगी यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक वो क्या हुई, पैरेलल ही आई, ठीक है, पैरेलल ही आई। अब वो भी फोकस से डाइवर्ज करके, ठीक है, दोनों का डाइवर्जेंस हो गया, ठीक है। आप जानते ही हो कि हमारा Concave लेंस जो होता है वो डाइवर्जिंग होता है, ठीक है, डाइवर्जिंग होता है मतलब हमारी लाइट रे इनिशियली इन्फिनिटी से ऐसे आ रही थी और Image formation के लिए हमने देखा कि वो आफ्टर डाइवर्जन ऐसे चलेगी, बट हमने अगर पीछे की तरफ दोनों लाइट रेज को एक्सटेंड किया, ठीक है, तो वो हमें लगा कि फोकस पे मीट करिए, देन Image formation कहाँ पे हो रहा है हमारा, वो कहाँ हो रहा है, फोकस पे, ठीक है, क्योंकि ये दोनों लाइट रे आपस में कहीं मिलने वाली नहीं है। तो आप फर्दर पीछे की तरफ एक्सटेंड जब करोगे, देखो जब रियल केस में क्या होती है, जब रियली दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है देन वो रियल इमेज होती है फॉर्मेशन, बट यहाँ पे अगर कोई भी लाइट रे मिली नहीं रही है, कहीं पे नहीं मिल रही, तो आप वर्चुअली भी देख सकते हो कि इमेज वर्चुअल तो नहीं बन रही, ठीक है। तो आपने पीछे एक्सटेंड किया, आपको फोकस पे लगा कि वो दोनों मिलने वाली हैं, तो आपकी Image formation कहाँ पे होगी, फोकस पे। तो हमें बेसिकली हम स्टार्टिंग से किन किन चीज़ों की बात करते हैं यार, कि पोजीशन ऑफ पोजीशन, ठीक है, इमेज की पोजीशन, साइज की बात करेंगे हम, ठीक है, साइज की बात करेंगे और लास्ट नेचर, ठीक है। तो हमारी देखो पोजीशन क्या होगी, एट एफ वन या फिर फोकस बोल सकते हो आप, बेसिक सी चीज़ है। और आपने देखा भी कि हमने यहाँ पे फर्दर एक्सटेंड किया तो कहाँ पे बना। अब साइज की बात करें तो साइज तो देखो आप देखो यहाँ पे तो जस्ट अ पॉइंट साइज आप बोल सकते हो, ठीक है, पॉइंट साइज, या फिर आप आप फिजिक्स के लैंग्वेज में बात करो तो हाईली डिमिनिश्ड, ठीक है, अगर आप फिजिक्स के लैंग्वेज की बात कर रहे हो देन हाईली डिमिनिश्ड आप बोल सकते हो। और नेचर की बात करें तो वो क्या होगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट। अब ये कैसे हुआ, देखो मैंने बताया था मिरर के केस में जस्ट अगर in front of the mirror बन रहा था तो आपका रियल एंड इन्वर्टेड था, बट इस केस में मैंने लेंस के केस में जस्ट अपोजिट बताया कि अगर लेफ्ट साइड ऑफ लेंस आपकी Image formation हो रही है then that will be virtual and erect, but अगर राइट साइड में Image formation हो रही है then that will be real and inverted. तो आपका पेयर भी मैंने बताया था कि वर्चुअल एंड इरेक्ट एक पेयर होता है generally, and real and inverted एक पेयर होता है, ठीक है। तो हमने पहले केस की बात कर ली इन्फिनिटी केस में, ठीक है। अब बात करते हैं हम सेकेंड केस की, ठीक है।
चलो सेकेंड केस की बात करते हैं। तो सेकेंडली में हमारा इमेज जो प्लेस्ड होता है वो कहाँ होता है, बिटवीन इन्फिनिटी एंड ओ, ठीक है। जो सेकेंड केस की बात होती है, बेसिकली Image formation की जो हम बात करते हैं ना, वो Concave Lens की केस में सिर्फ दो ही आ, होती हैं, ठीक है। एक या तो इन्फिनिटी पे प्लेस्ड है या फिर इन्फिनिटी टू सेंटर के बीच में कहीं पे भी प्लेस्ड है, ठीक है, कहीं पे भी प्लेस्ड है, दो ही केस की हम बात करते हैं। तो अगर हमारा object between infinity and O कहीं पे भी एक प्लेस्ड मान सकते हैं, ठीक है, तो हम जनरली मान लेते हैं कि टू एफ और एफ वन के बीच में ही प्लेस्ड करके देख लेते हैं, ठीक है। तो हमने लेंस बनाया, ये कुछ थोड़ा सा ठीक बना है प्रीवियस वन से, ठीक है। तो ये हमारा कुछ टू एफ वन और ये एफ वन, ठीक है, और ये F two, two F two, ठीक है। और हम मानते हैं कुछ ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पे प्लेस्ड कर लिया, ठीक है। तो हमारी पहली लाइट रे पास हुई, ठीक है, और आफ्टर रिफ्रैक्शन वो डाइवर्ज हुई एंड मीट एट फोकस। अगर आप फर्दर पीछे की तरफ एक्सटेंड कर रहे हैं देन वो मीट एट फोकस हो गई, ठीक है। अब दूसरे केस की बात करें तो हम दूसरी लाइट रे यार पास कराएंगे जनरली अपने ऑप्टिकल सेंटर से, क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है ना। हमने दूसरी लाइट रे पास कराई अपने ऑप्टिकल सेंटर से, क्योंकि हमें Image formation भी करनी थी और हमारे पास फर्दर ऑप्शन नहीं भी था, है ना। हमने पास कराई तो दोनों लाइट रे देखो इंटरसेक्ट कहाँ पे कर रही है एक दूसरे को, इस लाइट रे और इस लाइट रे में कहीं पे भी कॉम्बिनेशन नहीं होने वाला है अगर आप रियली बात कर रहे हैं तो, ठीक है, कहीं पे भी नहीं होने वाला अगर आप रियली बात कर रहे हैं तो। तो हमने क्या किया कि जो हमारी फर्स्ट लाइट रे ये वाली थी, हमने इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड किया, ठीक है, पीछे की तरफ एक्सटेंड किया और देखा कहीं पे इंटरसेक्ट हो रही है, तो ये वाला पॉइंट हमें दिखा, ठीक है, ये वाला पॉइंट दिखा, मतलब Image formation हो गई यहाँ पे। तो अगर Image formation होगी तो हमें किस चीज़ों की बात करनी थी, पोजीशन की बात करनी थी, ठीक है, नेचर की बात करनी थी और साइज की बात करनी थी, ठीक है, इन तीनों चीज़ों की हमें बात करनी थी जनरली। तो पोजीशन क्या होगी यार, पोजीशन ऑफ इमेज क्या होगी, between F one and O, between F one and O दिख रहा है ना, between F one and O हो गई। और नेचर की बात करें तो वर्चुअल and erect, ठीक है, वर्चुअल एंड इरेक्ट हो गई। साइज की बात करें तो जस्ट आप डिमिनिश्ड बोल दो, क्योंकि कंपेरेबल साइज जो है वो छोटी है, ठीक है, थोड़ी सी डिमिनिश्ड होगी, है ना। तो हमने कंपेरेबल साइज की बात की तो हमें जस्ट दिखा कि डिमिनिश्ड, ठीक है। तो ये रही Image formation की बात। हम यार Image formation की बात करें, इमेज नहीं, ठीक है। तो Image formation की बात अगर हम Concave Lens के केस की कर रहे हैं तो यहाँ पे दो केसेस होते हैं आपके। पहला केस की इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, और दूसरा केस जो होता है वो कि आपका between infinity and optical centre रखा हुआ है। तो दोनों केसेस की हमने बात कर ली। अब हम फर्दर मूव करते हैं लेंस फॉर्मूले की तरफ, ठीक है। तो चलो लेंस फॉर्मूले की तरफ चलते हैं। तो हमने मिरर फार्मूला यार पढ़ा था, ठीक है। मिरर फार्मूला क्या पढ़ा था, हम कंपेरिजन कर लेते हैं। यहाँ पे मिरर का फार्मूला हमने देखा था कि one by V V plus one by U is equal to one by F. और हमें जो भी रखने थे चीज़ें वो सारी विथ साइन कन्वेंशन रखनी थी, विथ साइन कन्वेंशन। अब लेंस फॉर्मूले की बात करें तो one by V minus one by U is equal to one by F. देखो प्रूफ हमें नहीं करना है क्योंकि आपके सिलेबस से रिड्यूस हो चुका है, ठीक है, वो सारी चीज़ें रिड्यूस हो चुकी है, तो प्रूफ हमें नहीं करना। बट जनरली अगर आपको रिक्वायरमेंट होगी तो हो जाएगा, बट अभी नहीं, ठीक है, अभी हमारे पास उतना टाइम भी नहीं है, प्लस आपके सिलेबस से रिड्यूस भी हो चुकी हैं सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो देखो ये सारी चीज़ें हो गई। अगर आप लेंस फॉर्मूले की बात कर रहे हैं then one by V minus one by U is equal to one by F, and mirror के केस की अगर हम बात करें तो one by V plus one by U is equal to one by F. अब फोकस की यहाँ पे देखो वी क्या हो गया, डिस्टेंस ऑफ ऑफ इमेज, ठीक है, एंड you क्या हो गया, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, और एफ की क्या होगी बात, focal length of lens, focal length of lens. अब देखो या फिर आपका लेंस क्या हो सकता है, कॉन्वेक्स, और क्या हो सकता है, कॉनकेव। अगर कॉन्वेक्स की बात करें तो आपका फोकल लेंथ क्या होता है, पॉजिटिव। अगर कॉन्वेक्स कॉनकेव की बात करें तब क्या होता है, निगेटिव, ठीक है। तो आपको ये भी जो आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो, देखो क्वेश्चन जब भी आप सॉल्व करते हो यार तो एक डेडिकेशन होना चाहिए अंदर आपके कि आप जनरली इंटेंशन होना चाहिए कि आप सॉल्व करना चाहते हो, ठीक है, रियली सॉल्व करना चाहते हो, मजाक में नहीं, रियली सॉल्व करना चाहते हो।
तो आप पहले तो सारी चीज़ें समझो कि क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है ना, कि प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो पहले दो तरीका होता है, अगर आप मिरर का कोई भी फार्मूला यूज़ करो, मिरर लेंस यूज़ करो या फिर लेंस फार्मूला यूज़ करो, कोई भी फार्मूला यूज़ कर रहे हो आप, तो आपको या तो आप इनिशियली अपना साइन कन्वेंशन पुट कर लो या फिर सब कुछ विदाउट साइन कन्वेंशन करो, बाद में आपको जो भी चीज़ें लेनी है वो विथ प्रॉपर साइन कन्वेंशन आप ले लो, ठीक है। दो मेथड होते हैं आपके कि इनिशियली आप साइन कन्वेंशन पुट कर लो या फिर आप फाइनली साइन कन्वेंशन पुट करो, ठीक है। इनिशियली आपको पुट करने की जरूरत नहीं, ठीक है। चलो तो हमारा हो गया बात कि भाई कन्वेक्स लेंस हो गया अगर तो पॉजिटिव हो गया, अगर कॉनकेव हो गया तो नेगेटिव हो गया, ठीक है। लेंस फॉर्मूला हमने देख लिया, बस जस्ट हमको आ, हो सकता है कि ये दोनों की वैल्यू दी हो, हमें ये फाइंड आउट करना हो, या फिर इन दोनों की वैल्यू दी है ये फाइंड आउट करना हो, ठीक है। तो ये वेरिएशन डिपेंड करता है। तो जनरली कोई भी अगर इक्वेशन होती है यार, जितने अननोन होते हैं, ठीक है, अननोन माइनस वन कर दोगे तो हमें उतने नोन चाहिए होते हैं उस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए। ये हो गई बेसिक सी बात, ठीक है। तो चलो अब आगे देखते हैं। तो आगे एक टर्म और आता है यार, मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन मैंने क्या बताया था आपको कि जस्ट रिलेटिव आइडिया देता है size of image and object के बारे में आपको मैग्निफिकेशन, ठीक है। मैंने यही बताया था आपको इनिशियली जब मैंने मिरर की केस की बात की थी, देन मैंने यही बताया था आपको कि रिलेटिव साइज का आइडिया मिलता है आपको। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है भाई, अगर लेंस की बात करें तो जनरली हम एम से डिनोट करते हैं इसको, ठीक है। तो एम होता क्या है, एम जो होता है भाई हमारा वो क्या होता है, height, height of image upon height of object, ठीक है। ये साइज की बात कर रहे हैं हम, रिलेटिव आइडिया ले रहे हैं। तो अगर इमेज की हाइट को हम डिनोट करते हैं एच डैश से और ऑब्जेक्ट की एच से, देन आपकी मैग्निफिकेशन क्या होगी, एच डैश बाई एच, ठीक है। ये तो होगी हाइट के टर्म्स में। अगर आप बात कर रहे हैं कि distance of image and distance of object के टर्म्स में, देन क्या होगी आपकी मैग्निफिकेशन। देन मैग्निफिकेशन क्या होने वाली है आपकी, अगर आप बात कर रहे हैं distance of image and object की, देन क्या होने वाली है, तो distance of image upon distance of object, तो ये क्या होगी, माइ प्लस का we by you, ठीक है। और अगर आप इधर ही मैं बात कर ले रहा हूँ, ये हो गई मिरर के केस की हम बात कर रहे थे जब मैग्नीफिकेशन में, ठीक है। थोड़ा सा कंपैरिजन अगर लेके चलें तो हमारे लिए आसानी होगी। तो ये इस केस में भी क्या था, H dash by H, but ये क्या था, माइनस वी बाई यू, ठीक है। आप एक बार क्रॉस जरूर क्रॉस चेक जरूर कर लेना कि आपका उस केस में क्या था, मिरर के केस में ये था, बट आपका जो magnification in case of lens में जो है, ठीक है, लेंस में वो ये है, ठीक है ना, कि we by you और उसमें हो गया आपका माइनस वी बाई यू अगर मिरर के केस की बात करें in respect of distance of image and object, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम बात करते हैं कुछ एम के बारे में, ठीक है। तो एम के बारे में कुछ बात करते हैं। तो जनरली इतना हम यूजलेस जितने भी चीज़ें यार हटा देते हैं, ठीक है। तो एम की बात करते हैं अब अब कंडीशन रखते हैं हम कुछ एम पे कि एम अगर आपका ग्रेटर देन वन होगा देन क्या होगी चीज़ें, और एम अगर आपका लेस देन वन होगा तब क्या होगी चीज़ें, और एम अगर इक्वल टू वन होगा देन क्या होंगी चीज़ें, और एम अगर आपका पॉजिटिव होगा तब क्या होंगी चीज़ें, और लास्ट पॉइंट अगर एम आपकी नेगेटिव होगा, दिख रहा है ना भाई, <clears throat> एम अगर आपका नेगेटिव होगा देन क्या होंगी चीज़ें, <clears throat> ठीक है। तो एम अगर आपका लेस देन वन होता है तब क्या है, और ग्रेटर है तब क्या है, ठीक है। तो चलो देखो, अगर आपका m ग्रेटर देन वन है मतलब m is equal to h dash upon h है, मतलब h डैश की जो वैल्यू वो ग्रेटर देन h हो गई, मतलब साइज ऑफ इमेज क्या है, <clears throat> ज़्यादा है, है ना भाई, ज़्यादा, तभी तो हम बात कर रहे हैं। अगर साइज इमेज ऑफ साइज ज़्यादा है तो हम क्या बोलते हैं इसको, इनलार्ज, ठीक है, कि आपकी जो भी साइज होगी वो क्या होगी, इनलार्ज होगी। इनिशियली आइडिया लेने के लिए मैंने बोला था ना, जस्ट अ रिलेटिव आइडिया मिलता है आपको, ठीक है। इनलार्ज हो गई, अगर छोटी होगी भाई तो क्या होगी, डिमिनिश्ड, डिमिनिश्ड, और अगर इक्वल हो गई तो सेम साइज। तो ये तो होगी बात वो वन के रेफरेंस में अगर साइज ऑफ ऑब्जेक्ट की रिस्पेक्ट में, ठीक है। अब अगर बात करें हम कि m अगर आपका पॉजिटिव है तब क्या होगा एंड निगेटिव हो तब क्या होगा। तो m अगर पॉजिटिव है मतलब m is equal to v by u इस केस में, ठीक है, मतलब पॉजिटिव है तो जो इमेज की फॉर्मेशन होगी, ठीक है, आपकी मान लेते हैं कोई भी लेंस ले लेते हैं, जनरली यही लेंस ले लेते हैं, ठीक है, आपकी इमेज भी ऑब्जेक्ट भी इधर ही रखी थी, लेफ्ट ऑफ मिरर मतलब यू की वैल्यू क्या होगी, निगेटिव, बट we की भी वैल्यू अगर निगेटिव हम करें, ठीक है, देन आपका एम टोटल क्या आएगा, वो आएगा पॉजिटिव। तो आपकी जो इमेज बनेगी just in front of the mirror, तो वो क्या होगी, वर्चुअल। देखो कोई भी चीज रटना नहीं है, ठीक है, वर्चुअल एंड इरेक्ट समझते चलो, ठीक है। तो ये होगी बात कि अगर आपने ऑब्जेक्ट रखा था initially just right of left of the mirror, अब देखो एम निगेटिव तो हमने मान लो रखा है यहाँ पे कुछ m is equal to V by U, ठीक है, हमने ये रखा, हमने ये माना, और हमारी इमेज कुछ रखी इधर, तो इधर से u क्या हो गया, u तो हो गया भाई निगेटिव, बट v अगर पॉजिटिव हो जाए देन m क्या होगा, निगेटिव। हमें निगेटिव देखना है कि m अगर निगेटिव है तो क्या होने वाली चीज़ें, तो आपकी जो Image formation होनी चाहिए वो किधर होनी चाहिए, राइट ऑफ द लेंस, ठीक है, राइट ऑफ द लेंस में आपकी Image formation होनी चाहिए, मतलब रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। मतलब आपको m अगर पता है कि m वन है या फिर वन से ज़्यादा है या फिर वन से कम है या फिर नेगेटिव है, ठीक है, दोनों टर्म्स में अगर आपको वैल्यूज़ पता है तो आप एक आइडिया ले सकते हो कि क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं, ठीक है। चलो तो ये होगी मैग्निफिकेशन की बात। अब देखो मैग्निफिकेशन के बाद क्या आता है, एक छोटा सा टॉपिक और आता है हमारा। अगर आपकी इस केस की बात करें तो वो क्या आता है, पावर, ठीक है, पावर, पावर ऑफ लेंस, ठीक है। तो एक छोटा सा टॉपिक आता है हमारा पावर ऑफ लेंस, आप इसको पी से भी डिनोट कर सकते हो। तो जनरली देखो पावर कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती यार, आप चश्मा लगाते हो, आप जनरली सुनते हो कि पावर क्या है हमारा, है ना, 2.5, 3.5, 1.5 जो भी होता है वो आप सुनते हो कि पावर क्या होता है। तो पावर बेसिकली कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है। आप जनरली जब भी किसी लेंस की बात करते हो तो वो फोकल लेंथ के ही बेसिस पे बात करते हो। तो ये एक कन्वीनियंट मेथड होता है जस्ट बोलने के लिए, आप फोकस को छोड़ के एक जस्ट पावर बोलते हो, ठीक है। बेसिकली व्हाट इज पावर, अगर आप पावर की बात करो, पी की बात करो, it is none other than ये वन बाई एफ होता है, ठीक है, ये वन बाई एफ होता है। मतलब अगर, अगर आप फोकस के टर्म्स में बात नहीं करते हो तो आप बोल सकते हो power is reciprocal of focus, ठीक है। बेसिकली आप बोल सकते हो फोकस हमारा मीटर में होता है, ठीक है, फोकस जो भी हम वैल्यू रखते हैं वो मीटर में रखते हैं, तो पावर होती है हमारी भाई ये। अब इसकी अगर यूनिट की बात करें तो फोकस तो मीटर में होता है, मतलब वन बाई एम, तो ये एम इनवर्स बोल सकते हैं इसको, ठीक है, एम इनवर्स बोल सकते हैं, है ना, एम इनवर्स बोल सकते हैं। बट इसकी बेसिक एसआई यूनिट जो होती है, एसआई यूनिट वो क्या होती है, डायोप्टर, ठीक है, और इसको डी से भी डिनोट करते हैं, ठीक है, डी से भी डिनोट करते हैं। अब देखो, अब इतनी सारी चीज़ें आपने देख ली, फोकस क्या होता है, ठीक है, पावर क्या होती है, पावर कैसे डिनोट करते हैं, यूनिट क्या होती है, उसकी सारी चीज़ें आपने देखी। अब एक डेफिनेशन आती छोटी सी कि अगर आप डायोप्टर की बात करें तो डायोप्टर अगर आप बोले कि one dioptre is equal to क्या होता है, ठीक है, तो आप बोल सकते हैं कि one dioptre is equal to one metre inverse. मतलब आपका पावर अगर वन हो जाए तो आपकी जो फोकस लेंथ को अगर आप वन रखते हो देन वो हो सकती है, या फिर आप बोल सकते हो कि dioptre is equal to metre inverse, ठीक है, आप ये बोल सकते हो dioptre is equal to metre inverse, या फिर आप एक चीज और बोल सकते हो भाई कि डायोप्टर, डिफाइन डायोप्टर, आपका एक क्वेश्चन आता है, डिफाइन वन डायोप्टर, देन आप क्या बोलते हो कि ये it's just a unit, but unit आपको गिवन है कितनी, वन, ठीक है, वन। अब वन पावर की वन केस किस केस में आएगी, जब फोकस क्या होगा हमारा वन हो, देन ये वैल्यू क्या हो जाएगी वन डायोप्टर। तो बोल सकते हो it is a power of lens, it is power of lens having having one metre of focal length, ठीक है, आप बोल सकते हो it is a power of lens having one metre of lens, ठीक है, जनरली ये हो गया, ठीक है ना। आपने ये देखा कि कोई भी लेंस है अगर आपका, अगर आप बोलते हो कि डिफाइन वन डायोप्टर उस केस में, देन आप डेफिनेशन देख लो कि it is the power of lens having one metre of focal length. अब एक छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं हम कि मान लो कोई आपका लेंस है, ठीक है, मान लेते हैं कोई लेंस है आपका, a lens having of uh, having focal length of 25 centimeter, then find its power, find its power, ठीक है।
अब देखो सिंपल सा क्वेश्चन है भाई कि कोई भी लेंस है आपके पास, उसकी फोकल लेंथ गिवन है आपके पास 25 सेंटीमीटर एंड पावर पूछा जा रहा है आपसे, तो आप बोलोगे भाई मैं तो कर लूँगा, मैं तो सबसे तेज हूँ, मैं सबसे पहले कर लूँगा, है ना। आप यही बोलोगे कि मैं तो सबसे तेज हूँ, मैं सबसे पहले कर लूँगा, क्योंकि मुझे पावर का फॉर्मूला पता है वन बाई एफ एंड ये क्या होता है भाई वन बाई ट्वेंटी फाइव, तो आ गया मेरे पास कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर डायोप्टर, ठीक है। मैंने बोला आपसे कि आप पावर निकालो और फोकल लेंथ आपको दे दी 25 सेंटीमीटर, आपने बोला कि मुझे तो, मैं तो सबसे तेज हूँ भाई, मैं सबसे पहले कर लूँगा, ठीक है। ये जिसने जिसने किया भाई ना बहुत मार खाओगे तुम, ठीक है, क्योंकि आपको एक चीज़ मैंने बताई थी कि ये जो भी आप ये वैल्यू पुट करोगे वो हमेशा किस में पुट करोगे, मीटर में। मैंने इनिशियली यहीं पे लिखा था, जब आपका मैंने लिखा था, लिखा था मैंने कि मीटर में, ठीक है, बट आपकी वैल्यू किस में गिवन है भाई, सेंटीमीटर में, तो आप ये तो जानो ना, ठीक है। तो आप ये नहीं करोगे, ठीक है, कोई नहीं ये करेगा, जो करेगा भाई फेल हो जाएगा, ठीक है। तो पावर क्या बोलोगे आप, वन बाई एफ, ठीक है, but one by twenty five into ten to the power minus two बोल सकते हो, और इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव भी बोल सकते हो, इसको क्रॉस कट करो फोर डायोप्टर, तो पावर क्या आ गई हमारी, फोर डायोप्टर, ठीक है। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि अगर पावर आपकी पावर के केस की, ठीक है, तो इसको इधर थोड़ा सा हटाते हैं, उसके बाद बात करते हैं। अगर आपका लेंस जो है वो कॉन्वेक्स है और आपका लेंस जो है वो कॉनकेव है, देन आपकी पावर क्या होगी। अगर देखो, अगर आपका लेंस कॉन्वेक्स है और कॉनकेव है देन पावर क्या होगी आपकी, पॉजिटिव नेगेटिव क्या होगी, तो कॉन्वेक्स होगी तो पावर क्या होता है भाई, वन बाई एफ, और एफ आपका क्या होगा, पॉजिटिव, तो पावर भी क्या होगा, पॉजिटिव, है ना। अगर आपकी कॉन्वेक्स लेंस है देन आपका पावर क्या होगा, पॉजिटिव, अगर Concave Lens है तो पावर क्या होगा, one by F and F is negative, then your power will be negative. It is easy, है ना। ये आसान है भाई कि हम कंप्रोमाइज कंपैरिजन कर सकते हैं, कंप्रोमाइज नहीं कंपैरिजन कर सकते हैं कि पावर हो गया पॉजिटिव एंड निगेटिव, है ना। तो यही होती है चीज़ यार। आप चश्मा लगाते हो तो आप जनरली देखते हो कि किसी का बोलते हैं ना माइनस टू पॉइंट फाइव है, माइनस फाइव है, माइनस जीरो पॉइंट फाइव है, क्या चीज़ें है ना। तो वो यही सारी चीज़ें होती है, पावर ही होती है वो। बेसिकली किस पे डिपेंड करती है सारी चीज़ें, फोकल लेंथ पे, ठीक है। किसी भी लेंस की हम जब भी बात करते हैं फोकल लेंथ की ही बात करते हैं, ठीक है ना। तो आपने ये चीज़ें देखी कि फोकल लेंथ पे डिपेंडेंट होती है पावर की। पावर अगर पॉजिटिव है मतलब लेंस आपका कॉन्वेक्स है, अगर पावर निगेटिव है देन आपका लेंस कॉनकेव है। तो आपने एक चीज़ सीखी होगी यार इनिशियली अभी तक, ठीक है ना, टोटल कि हम किसी भी फॉर्मूले का यूज़ कर रहे हैं अगर, तो वो विथ साइन कन्वेंशन ही पुट करना है आपको हर केस में, ठीक है। कोई भी फॉर्मूला है वो विदाउट साइन कन्वेंशन फार्मूला रखा हुआ है, ठीक है। आपके पास इनिशियली मैंने कोई भी फार्मूला दिया तो वो विदाउट साइन कन्वेंशन है, आपको विथ साइन कन्वेंशन चेक करना है, ठीक है। कोई भी चीज़ें पुट करनी है विथ साइन कन्वेंशन, ठीक है। फाइनल आंसर के लिए आप ड्यूरिंग अपनी सॉल्विंग वो विदाउट आप साइन कन्वेंशन कर सकते हो, बट फाइनली आपको विथ साइन कन्वेंशन ही मूव करना है, ठीक है। चलो तो इत, आज के लिए इतना यार, और आपके टॉपिक्स में ही इतना था। और जनरली आप लेंसेज का देख सकते हो कि हमेशा वो कॉम्बिनेशन में ही यूज़ होते हैं, ठीक है। छोटा सा चीज़ है, देख लेते हैं इसको भी, ठीक है। हमेशा ये क्या चीज़ें होती हैं, कॉम्बिनेशन में ही यूज़ होती हैं। तो आ, मान लेते हैं कि मैंने C one M one M one छोड़ो, एम वन नहीं करते, लेंस है तो एल वन रखते हैं, प्लस एल टू और प्लस एल थ्री, तीन लेंसेज को मिला के एक लेंस फॉर्मेशन किया हमने एल फोर, ठीक है। बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। तो और हमने बताया कि इस लेंस का पावर है पी वन, इस लेंस का पावर है पी टू, इस लेंस का पावर है पी थ्री, और इस लेंस का हम बोल सकते हैं पी है, ठीक है, फाइनल पी एफ बोल सकते हैं, ठीक है। तो मैं बोलूँगा कि इन तीनों से फॉर्मेशन किया हमने एक सिस्टम एल फोर। तो आप बताओ कि भाई जो फाइनल पावर होगा हमारे नए इंस्ट्रूमेंट का वो क्या होगा, ठीक है। तो आप बोलोगे भाई अब मैं कैसे बताऊं, मुझे पता ही नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, कैसे पावर ऐड होगा कैसे नहीं। तो जस्ट सिंपल है यार, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं इसमें। तो जस्ट आप पी एफ बोल दोगे, P one plus P two plus P three, ठीक है। जस्ट सिंपल चीज़ है, कुछ इसमें एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है, कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं है। जस्ट आप सिंपल बोलो कि जितनी भी हम लेंसेज यूज़ करते जाएंगे, जितने भी उसके पावर होंगे, जस्ट सिमिलरली आप सीरीज़ में ऐड करते जाओ, सीरीज वाला टर्म, ठीक है। चलो तो इतनी चीज़ें होगी। और आपके लाइट का ये लास्ट सेशन था, एक प्रॉब्लम सेशन हम रख लेंगे, ठीक है। प्रॉब्लम सेशन जो भी होगा रख लेंगे। अगर कोई डाउट हो आपको, ठीक है, तो कमेंट करो, ठीक है ना, मैं जो भी डाउट्स होंगे आपके क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलो तो आज के लिए इतना ही, ठीक है ना। एंजॉय करो, कोई भी डाउट नहीं रखना अपने पास, ठीक है ना, कोई भी डाउट नहीं रखना। चलो थैंक यू.